असलाम अलेकूम वेरी हैपी लफ्ली मॉर्ने दियर स्टुडेंट्स हाव इजी आल फाइन वेरी गूट वट आयू दूएंग स्टॉडेंग वेरी गूट भाही आप लोग स्थाडी कर रहे थे वाव कितने अच्छे बच्चे हैं अच्छा जी क्या पढ़ रहे थे आप लोग division कर रहे थे अच्छा ये बताएए कि आपको big and small में फर्क पता चलिया जब कोई चीज भड़ी होती है तो हम उसे क्या कहते है big isn't it big और अगर कोई चीज छोटी सी होती है तो हम उसे क्या कहते है small small ठीक है जी अब आज हम क्या करेंगे आज हम biggest number को circle करेंगे और smallest number को circle करेंगे बहुत अच्छी सी activity है चलने start करते हैं first of all take out your books निकाल दे आप लोगोंने very good okay now open page number 38 okay सबसे पहले आपने क्या काम करना है put a date very good आप क्या करेंगे भाई हम icons जेखिंगे icons में हमाई पहला icon कौन सा है ये finger है और finger कुछ पर नहीं है तो हमें भी क्या करना है read say with me read very good अच्छा अब next icon कौन सा है भाई इसमें देखिए एक पिच्चर पर pencil जो है वो circle draw कर रही है क्या कर रही है circle draw कर रही है तो हमें भी क्या करना है circle क्या करना है circle तो यहाँ पर देखिए हमें कुछ numbers नज़र आ रही है numbers के second नज़र आ रही है अच्छा अब हम क्या करेंगे first number जो है उसे देखते हैं ठीके अब first number हमें कौन सा नज़र आ रहा है 71 77 74 ठीके और अब आप यहाँ side में देखेंगे तो आपको पता चल ज़ेगा यहाँ पर क्या लिखा हुआ है biggest number the biggest number यानि कि इसका मतलब है कि अब इस set में से जो सबसे ज्यादा biggest है सबसे बड़ा number है हमें उसे circle करना है ठीके तो आप देखिए कि कौन सा number जो है वो big है कौन सा bigger है और कौन सा biggest आप बताएं 71 is big very good उसके बाद 74 is bigger very nice now 77 77 is biggest 77 is biggest yes now circle the biggest number have you done very good now we move towards the next set of numbers अब यहां पर देखिए 82 भी है 86 भी है और 88 भी है isn't it अब आप मुझे यह बताएं कि इस पूरे सेट में big कौन सा है 82 very good और 86 कौन सा है bigger है यह biggest क्या 86 88 से बढ़ा है नहीं ना छोटा है तो हम क्या करेंगे bigger हमाई पार कौन सा आजएगा 86 and 88 is the biggest number very good now circle the biggest number वाउ अब हम क्या करेंगे अब हम next set देखते हैं ठीके मगर अब next set यह आप लोग खुद करेंगे मैं आप लोगों को नहीं बताऊंगी ठीके अब आपका यह homework है कि आपने इस set में चे find out करना है और circle करना है biggest number को अच्छा अब हम lower part की दरफ आजाते हैं यहां लिखावा है smallest number यानि हम इस circle करना है smallest number को ठीके smallest कौन से होता है यानि कि small जो उससे छोटा होता है वो smaller और फिर सबसे last जो बहुत ही छोटा सा होता है उससे क्या कहते है smallest number ठीके जो सबसे छोटा होता है वो smallest कहलाता है चले अब हम यहां पर देखते हैं कि हमाई पास कौन कौन से numbers के set है हम परिफ फर्स वन हम देखते हैं तो हमाई पास क्या आ रहा है 85 84 and 87 इसंट इट ठीक है अब आप इसमें बताईए कि smaller small number कौन सा होगा small जो है वो 87 very good 87 is small है अब smaller कौन सा होगा 85 to 84 85 85 is the smaller और सबसे छोटा कौन सा है 84 84 is the smallest number 84 is the smallest number Small, smaller, smallest very good चले अब हम नेक्ट सेखते हमाई पा कौन सा है वाई 73 76 and 78 अब इसमें कौन सा है smaller and smallest पताईए 78 is the small 76 is the smaller and 73 is the smallest number very good अच्छा जी अब हम क्या करेंगे next sum देखते हैं 99, 93 and 98 मगर ये मैं आप लोगों को नहीं बताऊंगी अब आप या आपका ये homework है ठीक है आपने से फूरा आपने ये दोनों homework जो है वो complete करने हैं ये वाले set में आप क्या करेंगे biggest number circle करेंगे और यहाँ पर आप smallest member को circle करेंगे ये आप लोगों का homework है और क्या करेंगे अपनी teacher को check करवाएंगे अगर कोई problem होगी teacher आपको असानी से guide कर देंगे ठीके और क्या करेंगे भाई आप लोग अपना बहुत ज़्यादा खयाल रखेंगे प्यारे बच्चों मुझे इजाज़त दी दिये Have a nice day Allah पेस